नमस्कार दोस्तो आज हम आप लोगों को अपने बालों की लंबाई कैसे बढ़ाएं क्योंकि आज कल महिलाएं काफी परिशान रहती हैं क्यों परिशान रहती हैं जब उनके बाल तूटने लगते हैं गिरने लगते हैं और लंबे नहीं होते हैं तो वे काफी निरास हो जाती हैं क्योंकि जब उनके बाल बार बार अशनान करने के बाद अपने बालों में कंगी लगाती हैं तो उनके बाल तेजी से जड़ने लगत तो ऐसे इस्तित में दोस्तो आज हम आप लोगों को कुछ घरेलू उपा लेकर आए हैं जो आप अगर हमारे बताए गए अनसार उसका प्रियोग अपने बालों में करती हैं तो आपके बाल जड़ना गिरना सब बंद हो जाएंगे और आपके बालों की लंबाई मात्र 20 दिन म बढ़ने लगेगी तो दोस्तो आपको क्या करना है चलिए आज हम आप लोगों को बताते हैं बताने से पहले आपसे एक छोटा था रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो आप हमारे चैनल को जल्दी से जल्दी सस्क्राइब और बेल आइकन घंटी को प्रेस जरूर करें ताकि कोई भी नए वीडियों हम अपडेट करें आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन प्राप्त हो तो दोस्तो आपको आवला का पावडर ले लेना है दोस्तो आप चाहे तो कच्चे आवला को सुखा कर पीश कर पावडर बना सकते हैं या मार्केट से कोई भी पावडर खरीद सकते हैं तो आपको आवला का पावडर लेना है और आपको पानी लेना है दोस्तो सबसे आसान उपा है क्योंकि जो आवला होता है काफी बालो को मुलायम करता है और आपके बालो की लंबाई भी तेजी से पढ़ाता है तो ऐसे इस्तित में आपको कम से कम आधा गिलास पानी में दो चम्मच आवले का चोड को डाल देना है साम को और सुबह उसे चान कर आप अपने बालो में लगाएं यहनि कि आपको आवले का पानी अपने बालो में लगाएं लगाना है लगाने के बाद आप दो घंटे बाद अशनान कर लें यहीं कि आप कोई भी साबून या सैंपूर से अपने बाल को वास्ट कर सकते हैं तो उसके बाद आप अगर ऐसे लगातार केवल 20 दिन अजमाईए देखिए आपके बालों की लंबाई तेजी से बढ़ने लगेगी और आपके बालों की किसी भी प्रकार की समय से रहेगी वह दूर हो जाएगी इसका कोई साइड एफेक्ट नहीं है तो दोस्तो अगर यह वीडियों आप लोगों को अच्छी लगे है तो हमारे वीडियों को लाइक और सेयर जरूर करें क्योंकि हम आपके लिए रुजाना हेल्थ संबंधित वीडियों लेकर आते रहते हैं तब तक के लिए धन्यवाद